हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं brand new Honda S P one twenty five sports edition के बारे में। जी दोस्तों, sp 125 का भी इंडियन मार्केट में बहुत ज़्यादा क्रेज़ है। S P one twenty five one twenty five segment में एक बहुत अच्छी बाइक निकल के आती है, लोग इसे बहुत ज़्यादा जो है पसंद करते हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको इस बाइक के बारे में डिटेल में बात करने वाला हूँ, क्या प्राइस आती है, क्या स्पेसिफिकेशन है, किस बजट में आप इस बाइक को खरीद सकते हैं, सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ। सो आज की वीडियो दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है और सारी चीज़ें आपको मैं डिटेल्स में बताऊँगा। सो I hope ये वीडियो आप तक पहुँचते रहना, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, आपको सारी चीज़ें डिटेल में बताने वाला हूँ। ठीक, चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन को ऑन कर लेना, ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुँचते रह सके और आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में, आपको ये क्या प्राइस देखने को मिल रही है। जाहिर सी बात है दोस्तों, कोई भी चीज़ लेने वाले लेने की सोच रहे हैं तो सबसे पहले अपने बजट के बारे में सोचती है कि भाई हमारे पास पैसा कितना है। जितना हमारे पास पैसा होता है, जितना हमारे पास बजट होता है, उसके हिसाब से हम किसी चीज़ को डिसाइड करते हैं। दोस्तों आपको बता दूं, sp 125 दो मॉडल आती है, एक विदाउट डिस्क और एक डिस्क वाला मॉडल। विदाउट डिस्क लेंगे तो एटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास की वो एक्स शोरूम प्राइस आती है। जी हाँ, लगभग एटी नहीं, एटी नाइन नहीं, सॉरी एटी सिक्स थाउजेंड। वही अगर आप डिस्क वाला मॉडल लेंगे तो लगभग नाइन्टी वन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास की एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलती है। यानी कि दोस्तों अगर आप दोनों का कंपेयर करें तो ज़्यादा प्राइस डिफरेंस नहीं है। हालांकि ध्यान रखिए Sports Edition है दोस्तों, इसमें आपको विदाउट डिस्क वाला मॉडल नहीं मिलेगा, इसमें आपको डिस्क मॉडल ही लेना पड़ेगा अगर आपको ये कलर ऑप्शन लेना है। लेकिन अगर आप चाहें तो रेड कलर में या फिर इनका एक और ग्रीन कलर आता है, उस कलर में आप चाहें तो विदाउट डिस्क वाला मॉडल ले सकते हैं। चलिए रिव्यू में आते हैं। सबसे पहले आप देख पा रहे हैं फ्रंट में दोस्तों इस बाइक में आपको फुली जो एलईडी लाइट है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत ही बेहतरीन और बहुत अच्छा लगता है। कंपनी ने लाइट की इल्यूमिनेशन प्लस जो विजिबिलिटी दोस्तों बहुत अच्छी दी हुई है। एलईडी लाइट की क्वालिटी भी आपको बहुत अच्छी इस बाइक में मिल जाती है। जो टर्न सिग्नल लैम्प है वो आपको नॉर्मल बल्ब देखने को मिलता है, वो फिलहाल आपको यहाँ पे एलईडी नहीं मिलेंगे। जो सस्पेंशन है वो आपको फ्रंट में दोस्तों टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलते हैं। हालांकि सस्पेंशन की जो क्वालिटी है वो आपको बहुत अच्छी देखने को मिलेगी, यहाँ पे कोई डाउट नहीं है भाई, होंडा की सस्पेंशन है। फ्रंट में एटी हंड्रेड के आसपास के टायर साइज मिलेंगे। बात करें ब्रेकिंग के बारे में, ब्रेकिंग में दोस्तों स्पेशल फीचर में इस बाइक में आपको बता दूं सिंगल चैनल सिंगल डिस्क जो आपको देखने को मिलता है, प्लस यहाँ पे कंपनी ने जो प्लेट साइज यूज़ किया है वो दो सौ चालीस एम एम की प्लेट साइज आपको बाइक में फ्रंट में देखने को मिल जाती है। ठीक, अब चलते हैं इस बाइक के इंजन की तरफ। बाकी डिस्क प्लेट आपने देखा, डिस्क की क्वालिटी बहुत सुपर है हालांकि, और ब्रेकिंग जो है दोस्तों वो भी आपको इस बाइक में बहुत अच्छी देखने को मिलेगी, यहाँ पे कोई डाउट नहीं है। ब्रेकिंग में भाई मानना पड़ेगा इसको, मतलब होंडा वालों को कि ब्रेकिंग क्वालिटी ये लोग काफ़ी अच्छी तरीके से देते हैं, ताकि सेफ्टी हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सके। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों अब इस बाइक के इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। दोस्तों आपको बता दूं इंजन टाइप में इसमें आपको वन ट्वेंटी फोर सीसी का single cylinder air cooled four stroke ऐसा इंजन देखने को मिलता है।
बात करें पावर एंड टॉर्क के बारे में दोस्तों, ये मैक्सिमम पावर में 10.7 के आसपास का पीएस पावर जनरेट करती है, 10.79 के आसपास का जो टॉर्क है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। 10.7 का पीएस पावर है, 10.9 का न्यूटन मीटर टॉर्क आपको इसमें देखने को मिलेगा। यानी कि अगर आप देखें तो 125 सेगमेंट के हिसाब से यार no doubt power and performance आपको इसमें काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है। हाँ, कोई बहुत बड़ी गाड़ी होती तो भाई समझ में आता, 125 के हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं है। कंपनी ने यहाँ पे काफ़ी अच्छी जो पावर है इस बाइक में ऑफर किया हुआ है। दोस्तों आपको मैं बताना चाहूँगा इस बाइक में दोस्तों आप लोगों को कूलिंग सिस्टम में एयर कूलिंग इंजन मिलता है, फ्यूल सिस्टम में एफ आई मिलता है, जिसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। बोर साइज फिफ्टी एम एम है, स्ट्रोक साइज sixty three point one M M है। दोस्तों ये पाँच गियर के साथ में आती है, साथ में इसमें आपको जो नॉर्मल वेट मल्टीप्लेट जो क्लच है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। प्लस नई मॉडल है ये, ई ट्वेंटी नॉर्म्स के साथ में आती है। जी हाँ दोस्तों, ये नई मॉडल है, इसलिए आपको इसमें जो ई ट्वेंटी नॉर्म्स है वो भी आपको इस बाइक में देखने को मिल जाएगा। और नो डाउट दोस्तों ई ट्वेंटी इसकी बहुत अच्छी है, जो कि आपको पता है एथेनॉल फ्यूल को सपोर्ट करती है। क्वालिटी भी आपको इस बाइक की जो है बहुत अच्छी देखने को मिल जाएगी। ठीक, अब ये था दोस्तों इस बाइक का कंप्लीट इंजन स्पेसिफिकेशन। बात कर ले इसके Mileage एंड परफॉर्मेंस के बारे में। दोस्तों ये आपको मिनिमम जो Mileage निकाल कर देती है वो देती है दोस्तों लगभग Mileage निकाल कर देगी लगभग सिक्सटी, साठ के आसपास का Mileage इजीली देगी। जीरो टू सिक्सटी में इसको सेवन सेकंड लगते हैं। टॉप स्पीड आपको इसकी लगभग सौ से एक सौ दस किलोमीटर पर आवर के आसपास की जो टॉप स्पीड है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाती है। तो टॉप एंड परफॉर्मेंस इस बाइक में आपको बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। इस मामले में भी दोस्तों ये बाइक बहुत अच्छी निकल कर आती है। अब आते हैं इस बाइक के रियर प्रोफाइल में। दोस्तों टेल लाइट तो फिलहाल अभी इसमें आपको बल्ब देखने को मिलता है, एलईडी टेल लाइट कंपनी ने यहाँ पे नहीं दिया है। मे भी आने वाले समय में वो चीज़ आपको एलईडी देखने को इस बाइक में देखने को मिलेगी। प्लस आपको बता दूं रियर में दोस्तों इस बाइक में आपको नॉर्मल ड्रम ब्रेक मिलता है, रियर में सीट में आपको सिंगल सीट देखने को मिलेगी। अब चलते हैं दोस्तों, देखिए आपने देखा जो रियर की क्वालिटी है वो भी आपको बाइक में बहुत अच्छी देखने को मिल रही है। और sp 125 की ये चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है दोस्तों कि इसकी जो परफॉर्मेंस है ना वो आपको बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। परफॉर्मेंस में कोई डाउट नहीं है, कंपनी ने परफॉर्मेंस के मामले में से बहुत ही अच्छा बनाया हुआ है। बाकी आपको कैसी लगती है आप कमेंट करके नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी दोस्तों आ, मुझे लगता है कि भाई Sports Edition का जो कलर ऑप्शन ग्राफिक ऑप्शन है ना वो बहुत प्रीमियम दिया है कंपनी ने, इस वजह से इसका जो डिमांड है दोस्तों बहुत ज़्यादा है, लोग इसका डिमांड बहुत ज़्यादा करते हैं। ठीक, वही दोस्तों आप देख पा रहे हैं रियर प्रोफाइल में आ जाते हैं। इसके रियर में आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको एग्जॉस्ट का जो डिज़ाइन है वो भी आपको बहुत सुपर्ब देखने को मिलता है। एग्जॉस्ट क्वालिटी आपको बाइक में बहुत अच्छी मिलेगी। प्लस दोस्तों आप देख पा रहे हैं रियर में इस बाइक में आपको sp 125 की बैचिंग भी बहुत ही प्रीमियम देखने को मिलती है और कलर तो आप देख ही पा रहे हैं इसका बहुत ही अच्छा है। प्लस आप देख पा रहे हैं रियर में इसमें आप लोगों को जो टेल लाइट है वो आपको बल्ब देखने को मिलता है, जो ग्रेबल्स की क्वालिटी है वो भी आपको बहुत सुपर मिलेगी, जो टर्न सिग्नल लैम्प है वो भी आपको रियर में बल्ब देखने को मिल जाता है। ठीक, वही दोस्तों देख पा रहे हैं रियर में आपको इस बाइक में एटी हंड्रेड के आसपास के जो टायर साइज है वो आपको बाइक में रियर में देखने को मिल जाते हैं। रियर की क्वालिटी आपको बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। ठीक, वही दोस्तों बात कर ले इसके रियर सस्पेंशन के बारे में, तो रियर में इसमें आपको जो सस्पेंशन मिलेंगे वो आपको देखने को मिलेंगे नॉर्मल। ठीक, रियर की क्वालिटी बहुत अच्छी है बट सस्पेंशन की है। ये देख पा रहे हैं सीट की क्वालिटी भी आपको बहुत सुपर देखने को मिलेगी। यह देख पा रहे हैं लेडीज फुटरेस्ट जो है दोस्तों वो भी आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। यहाँ पे ई ट्वेंटी की बैचिंग आपको बाइक में देखने को मिलेगी।
चलिए बात कर लेते हैं इस बाइक के स्पीडोमीटर के बारे में। दोस्तों स्पीडोमीटर में इस बाइक में आपको फुली जो डिजिटल मीटर है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलेगा। इसमें आपको जो फीचर है दोस्तों आपको बहुत अच्छे देखने को मिलते हैं। नो डाउट कंपनी ने काफ़ी अच्छे जो फीचर है इस बाइक में दिया हुआ है। फीचर की जो क्वालिटी है वो भी आपको बाइक में बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। जैसे इसमें दोस्तों आपको स्पीडोमीटर है, ओडोमीटर है, क्लॉक है, फ्यूल गेज है, गियर इंडिकेटर है, सर्विस रिमाइंडर है, डिस्टेंस टू एम्प्टी इंडिकेटर है। प्लस आपको बाइक में जो है दो स्विचेस दिए है कंपनी ने जो उसके स्पीडोमीटर को कंट्रोल आप कर सकते हैं। स्पीडोमीटर की क्वालिटी आपको बहुत अच्छी मिलेगी, प्लस जो स्विचेस है ये भी आपको बाइक में बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है। वही दोस्तों बात कर लेते हैं अब इस बाइक के डिमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में। दोस्तों इस बाइक की जो ओवरऑल लेंथ है वो हमें देखने को मिलती है two zero two zero M M की, ओवरऑल विड्थ है सेवन एट फाइव एम एम की, ओवरऑल हाइट है वो double one zero three M M की, ग्राउंड क्लियरेंस है वन सिक्सटी एम एम की, सीट हाइट है सात सौ नब्बे एम एम की, व्हील बेस है बारह सौ पचासी एम एम का, कर्व वेट एक सौ अट्ठारह के जी का, फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको लगभग ग्यारह लीटर के आसपास की देखने को मिलेगी। सो ये दोस्तों ब्रांड न्यू हीरो होंडा की S P one thirty five sports edition का कंप्लीट स्पेसिफिकेशन रिव्यू। अगर दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक करिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।